तो नमस्कार, आप सभी का स्वागत है आपके अपने YouTube channel access academy पर। दोस्तों, आज की इस वीडियो में 12,460 shishak bharti में 8 मई की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई से जुड़ी हुई कुछ महत्वपूर्ण खबरें डिस्कस करेंगे और उसके साथ साथ बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस shishak bharti में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर हाई कोर्ट के डिवीजन बेंच में रिजर्व आर्डर आज होने जा रहा है डिलीवर। अभ्यर्थियों का एक महीने से अधिक का इंतजार होगा समाप्त। दोस्तों, बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर हाई कोर्ट की डिवीजन बेंच का क्या आदेश आ सकता है? बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर फिर से लगेगी मुहर या मिलेगा याची लाभ? इसके साथ साथ आप सभी को बता दें, बारह जीरो इक्यानवे के साथ ही नब्बे एक सौ पांच वाला आर्डर भी आ रहा है दोस्तों। और जो सबसे बड़ी टेंशन है कि जो कॉज लिस्ट आई है आर्डर डिलीवर को लेकर के, उसमें जिन रेटों को मेंशन नहीं किया गया है, उससे जुड़ी हुई भी महत्वपूर्ण जानकारी डिस्कस करेंगे। तो सभी खबरों को विस्तार पूर्वक जानने के लिए आप सभी से निवेदन है, वीडियो को बिना स्किप किए हुए अंत तक देखें, जिससे वीडियो में शेयर की गई सारी जानकारी को आप आसानी से समझ सकें। वीडियो में आगे बढ़ने से पहले छोटी सी रिक्वेस्ट है कि प्लीज वीडियो को लाइक करें, दोस्तों में शेयर करें। जितने भाई बहन चैनल पे पहली बार विजिट कर रहे हैं, प्लीज चैनल को सब्सक्राइब करके बेल आइकन जरूर दबाएं आगे की लेटेस्ट अपडेट पाने के लिए। तो आइए साथियों, शुरू करते हैं आज का ये वीडियो और बात करेंगे बारह हजार चार सौ साठ shishak bharti में 8 मई की सुनवाई से जुड़ी हुई महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोस्तों, आप सभी लोग जानते हैं बारह हजार चार सौ साठ shishak bharti में अगली डेट सुप्रीम कोर्ट में 8 मई सुनवाई के लिए लगी हुई है, जहां पर सरकार को काउंटर एफिडेविट और आर्डर मॉडिफिकेशन एप्लीकेशन पर अपना पक्ष रखना बाकी है और उस पर आप सभी को बता दें सरकार की तरफ से अधिवक्ता भेजकर अपना पक्ष रखा जाएगा और उसके बाद इसमें आगे की कार्रवाई जो है सुप्रीम कोर्ट में निश्चित की जाएगी। तो कुल मिलाकर के जो अभी तक जानकारी निकलकर सामने आ रही है वो यही है कि 8 मई की सुप्रीम कोर्ट सुनवाई में सरकार यानी बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से जो है ऐश्वर्या भाटी मैम प्रेजेंट होंगी काउंटर एफिडेविट और आर्डर मॉडिफिकेशन पर अपना पक्ष रखने के लिए। अब दोस्तों, आप सभी को बता दें जिस तरीके से चयनितों की तरफ से पिछले कुछ दिन पूर्व में एक प्रयास किया गया था कि सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया को 8 मई की सुनवाई में उतारा जाए, उस तरीके का अगर संगठित होकर के आप सभी की तरफ से प्रयास किया जाता है तो ये बहुत बेहतर होगा। और अगर एक बार 8 मई की डेट में आप सभी के प्रयासों के परिणाम स्वरूप सरकार की तरफ से तुषार मेहता सर को खड़ा किया जाता है तो आपको बता दें आर्डर मॉडिफिकेशन के बिहाफ पर जो है स्कूल आवंटन के लिए डायरेक्शन लिया जा सकता है और वो बहुत अच्छा हो सकता है। लेकिन अभी तक आप सभी को बता दें जितने भी चयनित अभ्यर्थी हैं उनसे केवल और केवल आर्थिक सहयोग प्राप्त कर रही हैं चयनितों की तरफ से बनाई गई जो टीमें हैं उनके द्वारा। अभी तक ऐसा कोई प्रयास नहीं किया गया है जहां पर बेसिक शिक्षा विभाग के अधिकारियों या मंत्री जी से मुलाकात कर 8 मई की सुनवाई में सरकार अपना पक्ष मजबूती से रखे।
हो सके तो सॉलिसिटर जनरल ऑफ इंडिया को उतारकर मजबूत पैरवी करे और स्कूल आवंटन के लिए डायरेक्शन ले। लेकिन अभी तो केवल और केवल पैसा कमाने के ही सारे प्रयास किए जा रहे हैं सभी चयनितों की जो टीमें गठित हैं उनकी तरफ से, और एक दूसरे पर आरोप प्रत्यारोप का दौर समाप्त होने का नाम नहीं ले रहा है। और दोस्तों जो ये आपसी मतभेद, आरोप प्रत्यारोप ये चल रहा है, ये कहीं ना कहीं अचयनितों को इनडायरेक्टली जो है लाभ पहुंचा रहा है। क्योंकि आप सभी को बता दें जो अचयनित हैं वो मात्रा में कम जरूर है, लेकिन वो संगठित होकर के प्रयास कर रहे हैं और मजबूती से पक्ष रख रहे हैं सुप्रीम कोर्ट के अंदर। वो जानते हैं हमें कुछ भी नहीं मिलना है, लेकिन अगर हमने मजबूती से लड़ा कोर्ट के अंदर तो हमें बहुत कुछ भी मिल सकता है इस भर्ती के अंदर। वहीं चयनित जानते हैं कि हमें केवल और केवल अब स्कूल आवंटन कराना है और उसके लिए डायरेक्शन लेनी है, फिर भी वो कहीं ना कहीं दस टीमों में बटे हैं और अपनी अपनी टीम की विजयश्री और अपनी अपनी टीम के गुणगान करने पर लगे हुए हैं सोशल मीडिया पर, और केवल और केवल चयनितों से 2000-3000 का आर्थिक सहयोग प्राप्त करने का प्रयास किया जा रहा है। किस तरीके से चीजें डिसाइड होंगी, दस टीमों के पास अगर दो-दो लाख रुपए आ गए तो रुपया हो जाएगा बीस लाख। लेकिन क्या इतने में मोस्ट सीनियर अधिवक्ता हो सकते हैं? तो दोस्तों इतने में लगभग दो से तीन टॉप मोस्ट सीनियर अधिवक्ता सुनवाई के लिए खड़े किए जा सकते हैं। लेकिन ये दस टीमें अलग-अलग चंदा इकट्ठा करेंगी, किसी के पास भी इतना पर्याप्त पैसा नहीं आएगा कि वो एक मोस्ट सीनियर अधिवक्ता अपनी टीम की तरफ से खड़ा कर सके, और आपस में ये मिलेंगे नहीं क्योंकि इनको ईगो जो है आपस में टकराने लगती है। 6000 चयनित भाई बहनों के परिवार, उनकी आर्थिक स्थिति और उनकी मनोदशा को समझते हुए सभी टीमें मिलकर के पॉइंट टू पॉइंट केस पर लड़ने के लिए एकजुटता दिखाएँ और सारे कलेक्शन को एक साथ करके जो है दो मोस्ट सीनियर अधिवक्ताओं को उतारें, जिसमें चीजें सुप्रीम कोर्ट के अंदर अच्छे तरीके से प्रेजेंट करते हुए स्कूल आवंटन की राहों को आसान किया जा सके। लेकिन वो अभी फिलहाल होता नजर नहीं आ रहा है, क्योंकि जो ये टीमें बनी हुई हैं अभी तक तो यही चल रहा है कि एक दूसरे पे आरोप प्रत्यारोप, एक दूसरे को नीचा दिखाने का काम किया जा रहा है। सुप्रीम कोर्ट में कैसे क्या होगा इसको लेकर के कोई भी चीजें आगे नहीं बढ़ पा रही हैं। ना तो अभी तक किसी भी टीम की तरफ से किसी भी मोस्ट सीनियर अधिवक्ता को हायर किया गया है, ना ही उसे जो है टोकन मनी दी गई, ऐसी कोई भी कार्रवाई नहीं की गई और आपकी तैयारियों के दिन जो है वो घटते जा रहे हैं और 8 मई का समय नजदीक आते जो है दिख रहा है। क्योंकि आप सभी को बता दें जब 8 मई की डेट दी गई थी तब आप सभी को लग रहा था कि बहुत लंबी डेट दे दी गई है और इतनी लंबी नहीं दी जानी चाहिए थी। इतनी लंबी डेट के बावजूद भी आपकी तैयारियां अभी कहीं ना कहीं अधूरी ही हैं। तो उम्मीद करते हैं कि जो चयनित टीमें हैं वो एक अच्छा प्रयास करेंगी स्कूल आवंटन के लिए 8 मई को। वहीं अब दोस्तों कुछ पॉइंट जो सोशल मीडिया पर तेजी से वायरल हो रहे हैं, जो चयनितों को लगातार गुमराह कर रहे हैं, उन पर नजर डालेंगे। सबसे पहले बात करते हैं, क्या उमेश चंद्र की याचिका पचासी छत्तीस जो रूल को चैलेंज करने के लिए सुप्रीम कोर्ट में फाइल है, क्या रूल अगर उमेश चंद्र की याचिका से निरस्त होता है तो क्या इक्यावन जनपद के अभ्यर्थी बाहर हो जाएंगे? तो दोस्तों आप सभी को बता दें जो उमेश चंद्र की याचिका पचासी छत्तीस सुप्रीम कोर्ट में फ़ाइल है, जिसमें रूल को चैलेंज किया गया है, तो इसमें दोस्तों आप सभी को बता दें, अगर उमेश चंद्र की याचिका जीतती है तो इक्यावन जनपद के चयनित अभ्यर्थियों को बाहर नहीं किया जाएगा। लेकिन उन्होंने पूरी तरीके से जो रूल आया था उसको गलत बताया है और ये नहीं कहा है कि इक्यावन जनपद के चयनितों को बाहर कर दिया जाए। तो अगर इनकी याचिका पर सुप्रीम कोर्ट से जीत होती है तो इनका पार्टिसिपेशन सुनिश्चित किया जाएगा इक्यावन जनपद वाले अभ्यर्थियों के साथ में, ना कि इक्यावन जनपद को बाहर किया जाएगा। तो इक्यावन जनपद के जितने भी चयनित साथी हैं उनको उमेश चंद्र की पचासी छत्तीस जो याचिका है उससे परेशान होने की जरूरत नहीं है। आप पूरी तरीके से भर्ती में वैलिड हैं और वैलिड रहेंगे। ये लोग केवल और केवल उस रूल को गलत कह रहे हैं जिसके बिहाफ पर बीस जनपद के अभ्यर्थियों को भर्ती में पार्टिसिपेशन से रोका जा रहा था और कुछ नहीं। ये केवल और केवल सुप्रीम कोर्ट के अंदर अपने पार्टिसिपेशन को मजबूती से रखने के लिए जो तैयारी कर रहे हैं और उसके लिए लड़ रहे हैं, उसके लिए ये याचिका है। अब यहाँ पर कुछ साथियों का प्रश्न आएगा कि जब जीरो जनपद के अभ्यर्थियों को नियुक्ति पत्र मिल गया है तो इनको पार्टिसिपेशन से क्या मतलब है। तो आप सभी को बता दें, जो डिवीजन बेंच का आदेश आया था चौसठ सौ सत्तर पदों को भरने के लिए, उसमें सुप्रीम कोर्ट के उमेश चंद्र की याचिका जो पचासी छत्तीस है उसको मेंशन किया गया है और आप सभी के हाथ में जो नियुक्ति पत्र है उसमें देख लीजिए कि आप सभी की नियुक्ति जो है उमेश चंद्र की पचासी छत्तीस याचिका के अधीन की, की गई है। अगर आप सभी को बता दें, यहाँ पर सोनित जनपद की तरफ से पचासी छत्तीस को डिफेंड नहीं किया गया और मजबूती से इस पे पक्ष नहीं रखा गया, तो आप सभी के हाथ में नियुक्ति पत्र होने के बावजूद भी आप सभी का स्कूल अलॉटमेंट नहीं होगा। जब आपका पार्टिसिपेशन ही भर्ती में नहीं बचेगा तो आपकी नियुक्ति पत्र तो व्यर्थ ही हो जाएगा। तो इसलिए जीरो जनपद के अभ्यर्थियों को पचासी छत्तीस डिपेंड करना है और आप सभी को बता दें इक्यावन जनपद के अभ्यर्थियों को परेशान नहीं होना है उमेश चंद्र की पचासी छत्तीस याचिका से। तो कुल मिलाकर के ये उमेश चंद्र की याचिका से हो गया। अब बात कर लेते हैं अर्चना राय की याचिका पर जीत से क्या होगा। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, अर्चना राय की याचिका जो है वो पूरी तरीके से एक चीज ये समझ लीजिए कि जीरो जनपद को बाहर करने की बात करती है। उसकी जो प्रे है सुप्रीम कोर्ट के अंदर वो स्पेशली यही है कि इस भर्ती में जिन जनपदों में पद निकले थे उन जनपद के अभ्यर्थियों को ही मौका दिया जाए और जीरो जनपद के अभ्यर्थियों को मौका ना दिया जाए। बाकी अन्य जो भर्तियां आए उसमें जीरो जनपद के अभ्यर्थियों को एज रिलैक्सेशन देते हुए उन्हें पार्टिसिपेट करने का मौका दिया जाए। तो यानी आप सभी को बता दें, अगर अर्चना राय की याचिका जीतती है, और ये होगा तभी जब उमेश चंद्र की याचिका जो पचासी छत्तीस है उस पर मजबूती से पैरवी नहीं की जाएगी और अर्चना राय पर तो पैरवी हो ही रही है, आप सभी लोग देख ही रहे हैं। तो ऐसे में आप सभी को बता दें, अगर अर्चना राय की याचिका जीतती है तो इक्यावन जनपद के अभ्यर्थियों को तो कोई दिक्कत नहीं होनी है और फायदा ही होगा। जो नॉन सिलेक्टेड है उनको भी मौका मिलेगा सिलेक्शन का।
लेकिन जीरो जनपद पूरी तरीके से भर्ती से बाहर हो जाएगा, ये चीजें समझनी होंगी जीरो जनपद के चयनित अभ्यर्थियों को, और उसी बिहाफ पर आगे कार्रवाई में पार्टिसिपेशन को सुनिश्चित करना होगा। तो कुल मिलाकर के जो चीजें और वास्तविक स्थितियाँ हैं भर्ती से संबंधित वो हमने अवगत करा दी हैं। बाकी आप सभी शिक्षक बन चुके हैं, आप सभी लोग अपने विवेक का इस्तेमाल करते हुए किसी भी टीम से जुड़ें, किसी भी टीम को आर्थिक सहयोग करें, कितना भी करें, ये आप सभी का स्वतंत्र फैसला होगा। इसमें हम आप सभी को किसी भी प्रकार से इंटरफेयर नहीं करते, ना ही कोई प्रेशराइज करता है कि आप इस टीम को इतना सहयोग करें। लेकिन कुल मिलाकर के ये देखना है कि हित आपका कहां पर होने वाला है। अब बात करेंगे दोस्तों बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती से जुड़ी हुई आज की महत्वपूर्ण अपडेट के बारे में। दोस्तों जैसा कि आप सभी लोग जानते हैं, बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती का विज्ञापन 2011 में आया था, तभी से भर्ती विवादों से घिरी रही है और इस भर्ती के विवाद जो है वो समाप्त होने का नाम नहीं ले रहे हैं। इसी भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का सिंगल बेंच का आदेश आया था। हालाँकि सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग उत्तर प्रदेश की तरफ से सिंगल बेंच के आदेश पर जो है नियुक्ति प्रक्रिया ना पूरी करते हुए इस आदेश को चैलेंज कर दिया गया था इलाहाबाद हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच में। इलाहाबाद हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच ने मामले की सुनवाई करते हुए एक सप्ताह तक मैराथन बहस हुई इसमें और उसके बाद फाइनली 13 मार्च को आर्डर रिजर्व कर लिया गया था। अब एक महीने के बाद आज बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल सभी अभ्यर्थियों का इंतजार फाइनली समाप्त होने वाला है। आज चार बजे के यानी तीन बजकर पैंतालीस मिनट पर हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच से बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर आर्डर डिलीवर होने जा रहा है। अब दोस्तों आर्डर आने से पहले सोशल मीडिया पर लगातार कयासों का दौर जारी है और सब अपने अपने तरीके से आर्डर आने की जो है डिस्कशन और उसका एक्सप्लेनेशन कर रहे हैं। लेकिन आप सभी साथियों को बता दें कि जिस तरीके से सिंगल बेंच ने बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर मुहर लगाया था और सरकार को नियुक्ति का आदेश दिया था, वो बहुत बेहतरीन आदेश था और सरकार को इस पे अमल करना चाहिए था, लेकिन सरकार ने अमल नहीं किया, जिसकी वजह से आप सभी का एक महीने से अधिक का इंतजार और बढ़ा। तो अब आप सभी को बता दें, जो आज हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच से बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर आर्डर डिलीवर होने जा रहा है, मोस्टली 99% चांसेस हैं, 99.9% चांसेस हैं कि सिंगल बेंच की तरह ही जो है डिवीजन बेंच से भी बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर जो है मुहर लगने जा रहा है और नियुक्ति के लिए सरकार को जो है वो टाइम बाउंड के साथ जो है आदेश जारी किया जा सकता है। कुल मिलाकर के टाइम बाउंडेशन होगा या नहीं होगा ये कोर्ट आर्डर आने पर ही क्लियर होगा, लेकिन इसके प्रबल चांसेस हैं कि एक बार फिर से डिवीजन बेंच से बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर फिर से मोहर लगने वाली है और सरकार को नियुक्ति प्रक्रिया पूरी करने का आदेश निर्गत किया जा सकता है। वहीं याची लाभ को लेकर के जो लोग बातें कह रहे हैं, तो याची लाभ की संभावना दोस्तों बहुत कम नजर आ रही है, क्योंकि सरकार ने भी याची लाभ देने के लिए कोई पेशकश नहीं की थी जो फाइनल सुनवाइयां हो रही थी उस दौरान, तो इसलिए याची लाभ की संभावना बहुत कम है। और अगर याची लाभ की बात उठती है तो ऐसे में कहीं ना कहीं बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट एक बार फिर से फंस जाएगी कोर्ट के पचड़े में और मामला आगे बढ़ेगा। और इसलिए डीबी से ज्यादा से ज्यादा चांसेस हैं कि बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर ही जो है फाइनली मुहर लगने वाली है। वहीं दोस्तों आप सभी लोगों को बता दें, जो आज आर्डर डिलीवर होगा बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर, उसमें नब्बे एक सौ पांच वाले अभ्यर्थियों की याचिका पर जो सुनवाई हुई थी उसका आर्डर भी साथ में आने वाला है, क्योंकि जो कॉज लिस्ट कोर्ट की तरफ से जारी की गई आर्डर डिलीवर को लेकर के उसमें नब्बे एक सौ पांच वाली याचिकाओं को भी मेंशन किया गया है। इसका सीधा सा मतलब यह है कि जो फाइनल सुनवाइयां हो रही थी बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर डिवीजन बेंच में, उस दौरान बारह जीरो इक्यानवे के अभ्यर्थियों की तरफ से अपना पक्ष रखा गया था और अपने अधिवक्ताओं के माध्यम से जो है अपना पूरा प्रयास किया गया था कि इस भर्ती में उनको भी काउंट करने का जो है कहीं ना कहीं आर्डर दिया जाए। अब देखना यह है कि जो आर्डर आने वाला है, क्या नब्बे एक सौ पांच वाले अभ्यर्थियों को आर्डर में कोई राहत मिलेगी या सिंगल बेंच की तरह उन्हें डिवीजन बेंच से भी बड़ा झटका देखने को मिलेगा। हालांकि वो भी अपने ही भाई बहन हैं, उम्मीद यही करनी चाहिए कि कोर्ट उनके साथ भी न्याय करेगा, लेकिन अब कोर्ट का आर्डर आने पर क्लियर होगा कि नब्बे एक सौ पांच वाले अभ्यर्थियों को डिवीजन बेंच से राहत मिलेगी या नहीं मिलेगी, ये बहुत ही इंपॉर्टेंट हो जाता है। लेकिन बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट जो है इस पर जो है मुहर लगना कंफर्म माना जा रहा है अभी तक जो चीजें निकलकर सामने आ रही हैं। वहीं आप सभी को बता दें, जब कल देर शाम कोर्ट आर्डर डिलीवर को लेकर के कॉज लिस्ट जारी की गई तो उस लिस्ट में जो भी रिट याचिकाएं मेंशन थी उनको लेकर के तो अभ्यर्थी आश्वस्त थे, लेकिन कुछ ऐसी याचिकाएं थी जो उस कॉज लिस्ट में मेंशन नहीं है और उन रिटों से संबंधित अभ्यर्थी काफी परेशान हैं। सोशल मीडिया पर लगातार उनकी तरफ से क्वेरीज की जा रही, लेकिन उनके सम-, बातों का और उनके प्रश्नों का कोई समाधान नहीं है, उस पर भी डिस्कस करने वाले हैं। तो दोस्तों आप सभी को बता दें, बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट पर डीबी में रिजर्व आर्डर डिलीवर को लेकर के जो कॉज लिस्ट आई है उसमें सिंगल बेंच की सभी रिटें जो हैं वो मेंशन नहीं है दोस्तों, और ये कहीं ना कहीं अभ्यर्थियों के टेंशन का विषय है। इसमें दोस्तों इससे उन रिटों से जुड़े हुए अभ्यर्थी काफी परेशान हैं और उन्हें डर है कि कहीं ऐसा ना हो कि डिवीजन बेंच से जो आर्डर आने जा रहा है उसमें उनके लिए कुछ ना हो। तो आप सभी को बताना चाहता हूं कि आर्डर की जो कॉज लिस्ट आई है उसमें उन्हीं रिटों को मेंशन किया गया है जिसको चैलेंज किया गया था डिवीजन बेंच में। आप सभी को बता दें, चाहे वो सरकार की तरफ से या बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से चैलेंज किया गया हो या किसी अभ्यर्थी की तरफ से चैलेंज किया गया हो, उन्हीं रिटों को मेंशन किया गया है। और आप सभी लोग जानते हैं मोस्टली सरकार और बेसिक शिक्षा विभाग की तरफ से जो याचिकाएं यानी एसएलपी फाइल की गई थी सिंगल बेंच के आर्डर को चैलेंज करने करते समय, तो उसमें केवल विनय कुमार पांडे एंड अदर्स के नाम से जो याचिका थी सिंगल बेंच में उसे ही चैलेंज किया गया था। हालांकि बाद में सुनवाई के दौरान कोर्ट सख्त नजर आया और सरकार ने कहा कि केवल विनय कुमार पांडे एंड 11 अदर्स के नाम से जो याचिका थी उसे ही क्यों चैलेंज किया गया, अन्य याचिकाओं को क्यों नहीं चैलेंज किया गया। उसके बाद में सरकारी अधिवक्ता की तरफ से आनन फानन में अन्य जो रिटें थी सिंगल बेंच में उनको भी डिवीजन बेंच में जो है चैलेंज किया गया। हालांकि आप सभी को बता दें वो चीजें, वो रिटें जो सरकार की तरफ से बाद में चैलेंज की गई वो कनेक्ट हुई या नहीं हुई, ये चीजें आर्डर आने के बाद पता चलेगा और इसीलिए वो रिटें जो है मेंशन होकर के नहीं आई हैं। लेकिन बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल सभी अभ्यर्थियों को परेशान होने की जरूरत नहीं है। आज जो भी आर्डर आएगा इलाहाबाद हाईकोर्ट के डिवीजन बेंच से वो सभी पर लागू होगा, चाहे उनकी रिट कॉज लिस्ट में मेंशन हो या मेंशन ना हो। तो इसको लेकर के बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि जो कॉज लिस्ट में रिटें मेंशन है वो वही है जिनको सरकार ने डिवीजन बेंच में चैलेंज किया है और उसके साथ साथ जितनी भी आईए इससे कनेक्टेड हैं या जिन याचिकाओं को कोर्ट के आदेशानुसार सरकार ने कनेक्ट करा है उन सभी याचिकाओं पर आज का ये आदेश प्रभावी होगा। इसको लेकर के बिल्कुल भी परेशान होने की जरूरत नहीं है। तो कुल मिलाकर के बहत्तर हजार आठ सौ पच्चीस शिक्षक भर्ती में बारह जीरो इक्यानवे की लिस्ट में शामिल सभी अभ्यर्थियों को आज एक बेहतर और बड़ा फैसला देखने को मिल सकता है और एक बार फिर से उनकी नियुक्ति की जो है राहें और उम्मीदें जो है पूरी होने वाली हैं डिवीजन बेंच से। तो जैसे ही आर्डर आता है, अगर समय मिलेगा तुरंत आप सभी के साथ आर्डर के बारे में विस्तार पूर्वक डिस्कशन करेंगे। आज की इस वीडियो में बस इतना ही, मिलते हैं अगली वीडियो में, तब तक के लिए सभी साथियों को जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।